आज हम गणित के एक अध्याय त्रिकोन मिती का अध्यायन करेंगे तो आईए शिरू करते हैं त्रिकोन मिती बिल्कुल यह आपके लिए एक नया अध्याय है तो आज शुरुआत हम इसके पड़िचे से करेंगे फिर हम तรिकोन मित्य अनुपाद पढ़ेंगे और पूरा कोन का त्रिकोन मित्य अनुपाद कैसे निकालते हैं हम यह देखेंगे अंग्रेजी शब्द Trigonometry के व्यूपती ग्रीक शब्डों Pride जिसका अर्थ है तीन Gone जिसकी अर्थ है भुजा और METRON जिसका अर्थ है MAAP से हुई है त्रिकोण मिति में एक त्रभुज्च के भुजाओं और कोणों के बीच अध्ययन किया जाता है त्रिकोण मिति अनुपाध पढ़ने से पहले हमें एक त्रभुज्च के बारे में जानकारी होने जाहिए यदि हम एक समकून तरबुज A, B, C लें जिसमें कून B है वो समकून है और यदि हम कून A की तरफ से देखें तो कून A की विपरीत वाली भुजा B, C को हम कून A की सम्मुक भुजा कहेंगे A, B को कून A की सनलगन भुजा कहेंगे क्योंकि वह कुण A का एक भाग है A.C. जो है उसे हम कर्ण कहते हैं कर्ण किसी भित्र भुच के सबसे लंबी भुजा होती है दोस्तों कुण के बदले से समुक भुजा और सनलगन भुजा में पड़िवरतनाता है किन्तु कर्ण किसी भित्र भुच का हमेशा वही रहता है तो यहीं पर यदि हम कौन C लेते हैं तो A.B. जो है वो समुक भुजा हो जाएगी A.C. कर्ण भुजा हो जाएगी और B.C. सनलगन भुजा हो जाएगी तो यदि आपको पहली बाती अच्छे से समझ आ गई है तो हम त्रिकोन मेती अनुपात पढ़ने के लिए तैयार है यहाँ पर हम जितने भी त्रिकोन मेती अनुपात की चर्चा करेंगे वह कौन A के लिए होगा दोस्तों, कुल 6 तरह के त्रिकोण में तिया अनुपात होते हैं साइने, जो कोण A के सम्मुक भुजा वा कर्ण का अनुपात होता है यहाँ पर वा BC और AC का अनुपात के बराबर है दूसरा त्रिकोण में तिया अनुपात जो कौस होता है जो सनलगन भुजा वो कर्ण का अनुपात होता है तीसरा टैन जो समुक भुजा वो सनलगन भुजा का अनुपात होता है जिसे हम इस प्रकार भी लिख सकते हैं और इसलिए टैन जो होगा वो साइन और कौस का अनुपात होगा चौथा त्रिकोण में तिया अनुपात कोसेख होता है जो साइन का व्यूत्करम होता है पांचवा कॉट होता है जो टैन का व्यूत्करम होता है और छटा सेख जो कॉस का व्यूत्करम होता है दोस्तों साइन कौस टैन जितने भी हैं सब तेकोड में तिया अनुपात हैं तो इन में तब तक पड़िवर्तन नहीं आएगा जब तक त्रिभुज के लंबाईयों का अनुपात समान बना रहे तो यहाँ पर हम दो त्रिभुज का अध्यान करेंगे त्रिभुज APM और त्रिभुज ACB त्रिभुज APM और त्रिभुज ACB सम रूप हैं जिसके कारण AM और AB का अनुपात AP और AC के अनुपात के बराबर होगा जो PM और BC के अनुपात के बराबर होगा और इसलिए हम Sine Cost 10 यदि समकोन तरभुज A.M.P. में लगाएं और समकोन तरभुज A.B.C. में लगाएं तो Sine Cost 10 ये सारे तरभुज में अनुपात इन दोनों तरभुज के लिए समान होंगे क्योंकि इनके भुजाओं की जो अनुपात हैं वह समान है दोस्तों गौर करने वाली एक और बात है कौट ए जो है या फिर कोई भी त्रिकोड में थी अनुपात वह कभी भी उस त्रिकोड में थी अनुपात और कौड का गुन फलन नहीं होता है इसलिए हम कौट ए को कौट गुना ए नहीं लख सकते हैं और दूसरी गौर करने वाली बात यह है यदि आपको याद हो तो हमने बताया था कि कोसिक ए जो होता है वो साइने का व्यूत करम होता है तो उसे हम साइन के घात माइनस एक नहीं लख सकते हैं दोस्तो इसका मतलब कुछ और होता है जिसे आप अपनी अगली कक्षा में पढ़ेंगे पाइथागोरस प्रमय के अनुसार करन का वर्ग आधार एवं उचाई के वर्ग के योग के बराबर होती है यह प्रमय अक्सर तप्रयोग की जाती है जब हमें एक समकोड त्रभुज में कोई भुजा का माप ग्यात नहीं होता है यहाँ पर A.B. आधार है और B.C. उचाई है और A.C. करन है एक त्रकोण मिती अनुपात से सभी त्रकोण मिती अनुपात का पता लगा सकते हैं उदारन के तोर पे यदि साईने तीन बटे पाच है तो B.C. को यदि हम तीन के के बराबर माने तो A.C. पाच की होगा जहांके अनुपातिक्ता का कारक है जिसे हम फाक्टर ओफ प्रपोर्शनालिटी अंग्रेजी में कहते हैं A.B. को हम पाइथागोरिस प्रेमे से निकाल सकते हैं जो 4K के बराबर आ जाएगा तो हमें कॉस A का पता लगाना है तो दोस्तों कॉस A जो होगा वो A.B. बटे A.C. के बराबर होगा जो की 4 बटे 5 आ जाएगा उसी प्रकार टायने का पता लगा लेंगे जो 20 बटे A.B. के बराबर होगा जो 3 बटे 4 आ जाएगा दोस्तों उसी प्रकार हमें cos square a जोर sin square a का पता लगाना है तो यह 16 बटे 25 जोर 9 बटे 25 यानि 1 के बराबर आ जाएगा दोस्तों यहाँ पर गौर करने वाली बात यह है कि cos square a जोर sin square a हमेशा ही 1 के बराबर होता है जो आप अपनी आगे की कक्षा में पढ़ेंगे आईए एक और उदाहरन लेते हैं यदि tan a एक के बराबर है तो हमें यह सत्यापित करना है कि two sign a कौसे जो होगा वा एक के बराबर होगा दोस्तों इस तरह बुज में tan a जो है वह bc बटे ab के बराबर होगा तो bc को हम ab के बराबर मान सकते हैं जो कि k के बराबर मान सकते हैं ac जो है वह k root 2 के बराबर आ जाएगा तो two sign a कौसे जो है वह हम निकाल सकते हैं क्योंकि sign a इस तरह बुज में bc बटे ac के बराबर होगा और कौसे ab बटे ac के बराबर होगा तो इस प्रकार से टू साइने कौसे जो है वह एक के बराबर आ जाएगा तो दोस्तो हमने यह सत्यापत कर दिया है दोस्तो यहां पर कुछ प्रमुक कोडों के त्रकोण मितिय अनुपात के मान दिये हुए हैं जिन्हें आपको याद रखना होगा इनमें कुछ गौर करने वाली बाते हैं जैसे यदि हम कोड का मान बढ़ा रहे हैं तो जो साइन का मान है वह भी बढ़ रहा है परन्तु कौस का मान घट रहा है यहां पर वही बाते दोहरा ही गई है कोड में वृद्धी होने के साथ साइन का मान बढ़ रहा है और कोण में वृद्धी होने के साथ कॉस का मान घटता है पर दोस्तो साइन और कॉस दोनों त्रिकोड में ते अनुपात का जो भी मान होगा वह हमेशा माइनस एक से एक के बीच में ही होगा यहाँ पर एक उताहरन है यदि साइन ए माइनस भी एक बटे दो के बराबर है और कॉस ए प्लस भी एक बटे दो के बराबर है जहाँ ए प्लस भी जो है वह शूने से नब डिग्री के बीच में है तो हमें ए और भी ग्यात करना है तो यहाँ पर आपको त्रिकोड मेतिय अनुपात का यदि मान याद हो तो sin जो है वो एक बटे दो 30 degree के लिए होता है तो a-b 30 degree के बड़ाबर होगा और उसी तरह से a plus b 60 degree के बड़ाबर होगा तो इन दोनों को हल करने के बाद हमारा a 45 degree और b 15 degree आता है यहाँ पर गौर करने वाली बात यह है कि sin a plus b sin a plus sin b के बड़ाबर नहीं होता है पूरक कोण दो कोड़ों को पूरक कोण तब कहा जाता है जब उनका योग 90 degree के बड़ाबर होता है यदि हम तरिभुज a, b, c में देखें तो a और c एक दूसरे के पूरक कोण होगे तो इस प्रकार से sin 90 माइनस a sin c जो कि a, b, c, c के बड़ाबर होगा जो कि कॉस a के बड़ाबर होगा इसी प्रकार से हम देख सकते हैं कि कॉस 90 माइनस a, sin a के बड़ाबर होता है tan 90 माइनस a, cot 90 माइनस a, tan a और उसी प्रकार से, sec 90 माइनस a, cos a, k के बड़ाबर होगा चलिए अब हम कुछ उदाःन देखते हैं जैसे साइन 40 बटे कौस 50 को हम कौस 90 माइनस 40 बटे कौस 50 लिख सकते हैं तो हमारा उत्तर एक के वराबर आजाएगा अगले उदाःन में हमें कोसेक तिरपन जोड सेक सरसट को शूने और 45 डिगरी के बीच के कोणों के तो दोस्तों हम कोसिक तिरपन को सेक 90 माइनस तिरपन और सेक सरसट को कोसिक 90 माइनस सरसट लिख सकते हैं, तो हमारा उत्तर सेक 37 जोर कोसिक 23 डिगरी आ जाएगा. अगले उधारन में यदि A और B तरिपुज ABC के आंतरिक कोन हैं, तो हमें यह दिखाना है कि साइन B जोर C बटे दो, कोस A बटे दो के बराबर होगा. तो दोस्तों, क्यूंकि A, B और C जो हैं, वह एक तरिपुज के आंतरिक कोन हैं, तो ABC का जोर 180 डिगरी के बराबर होगा, तो B जोर C को हम 180 माइनस A डिगरी लिख सकते हैं, तो B जोर C बटे दो, 180 माइनस A बटे दो के बराबर आ जाएगा. इससे sin b जोर c बटे 2, sin 180 माइनस a बटे 2 के बराबर आ जाएगा जिससे हमारा उत्तर sin b जोर c बटे 2, cos a बटे 2 के बराबर आ जाएगा दोस्तों यही था प्रश्ण और यही हमें प्रूफ यानि दिखाना था यह कुछ त्रिकोड मीतिय सर्वसमिक आये हैं जिने आपको याद रखना है इसमें sin square theta plus cos square theta equals 1 होता है 1 plus tan square theta sex square theta के बराबर होता है और 1 plus cot square theta cosec square theta के बराबर होता है इस प्रश्ण में हमें 1 plus tan square theta बराबर sex square theta का प्रयोग करके यह सिद्ध करना है कि sin theta minus cos theta plus 1 बटे sin theta plus cos theta minus 1 1 बटे sex theta minus tan theta के बराबर होता है दोस्तों जो बाइं और लिखा है हम उसे उपर नीचे cos theta से भाग देके इस रूप में लिख सकते हैं जो tan theta plus sex theta minus 1 बटे tan theta minus sex theta plus 1 आ जाएगा उसके बाद हम उपर और नीचे tan theta minus sex theta से गुणा कर सकते हैं जिसके बाद हमें इस प्रकार का जो expression मिलेगा जिसमें tan square minus sex square theta का term आ जाएगा तो दोस्तो प्रेश्र में यह दिया हुआ है कि sex square theta minus tan square theta जो होता है वो एक के बराबर होता है तो tan square theta minus sex square theta minus 1 के बराबर होगा तो दोस्तो उपर दिये गए expression को हम इस प्रकार लिख सकते हैं जिससे हमारा जो final उत्तर जो है वह वन बटे sex theta minus tan theta आ जाएगा तो दोस्तो हमने यह सद यह सत्यापित जो भी आप कहें वह कर दिया है दोस्तो आशा करती हूँ कि मैं त्रिकोड मिती समझाने में सफल रही